इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Core and Pure Detox Body Massage Oil प्राकृतिक अवयवों से बना है और शरीर को शुद्ध करने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह विषाक्त पदार्थों को दूर करने में मदद करता है। दो, ये शरीर को साफ और शुद्ध करता है। तीन, यह वाटर रिटेंशन में मदद करता है। चार, ये सुस्त परिसंचरण और लसी का जमाव, पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस और खिंचाव के निशान के साथ मदद करता है। पाँच, यह एक स्वस्थ त्वचा बनावट को बढ़ावा देता है। छः, यह एक दैनिक मालिश तेल के रूप में अच्छा है। सात, नहाने से 20 मिनट पहले लगाएं या नहाने या नहाने के बाद लगाएं जब त्वचा अभी भी गर्म हो। आठ, बेहतर परिणाम के लिए उपयोग करने से पहले हथेलियों के बीच तेल को गर्म करें और त्वचा को ड्राई ब्रश करने के बाद तेल लगाएं। नौ, आवश्यकतानुसार त्वचा पर धीरे धीरे मालिश करें। दस, पूरे शरीर की मालिश के लिए प्रयोग करें। ग्यारह, इसे रोजाना मसाज ऑयल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। बारह, इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। तेरह, उपयोग करने से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। चौदह, सीधी धूप से दूर ठंडी और सूखी जगह पर स्टोर करें। पंद्रह, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। सोलह, केवल बाहरी उपयोग के लिए। सत्रह, आंखें मत मिलाओ। अठारह, यदि संपर्क होता है तो अपनी आंखों को ठंडे पानी से धो लें। उन्नीस, त्वचा में जलन होने पर बंद कर दें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।